नमस्कार दोस्तों मैं बीके पांडे जीके राजस्थान में आप सभी का स्वागत करता हूँ अभिनंदन करता हूँ और सभी भाई बैनों को शुप्रभात सुबह की सुप्रभात और अब आप लोग लाइव आजाईए और वीडियो को एक बार शेयर कर दीजे जूम के शेय आज हम आपके सामने जिन प्रश्णों के साथ उपस्थित हुए हैं यह वो प्रश्ण है जो बहुत सरल हैं परंतु परिक्षा में आये हुए हैं और बालकों द्वारा इसमें छोटी-छोटी गल्तियां हो रही हैं हम यह नहीं कहेंगे कि यह प्रश्ण रिपीटेड हैं प यह रहे आज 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 आपके प्रश्ण कुल 15 प्रश्ण हैं इन ही को हमको फटावड उत्तर देना है देख्यें एक मिनट से जादा एक प्रश्ण को नहीं देना है अगर उसकी ब्याक्षया बहुत लंबी है तो ही मैं समय दूँगा अर्थात में उसमें ज्जादा समय न उत्तर दीजे प्रश्ण पूछ रहे हैं निश्चल सब्द में शुद्विच्छेदित करिए निश्चल को संद्विच्छेद आपसे पूछा जा रहा है निश्चल का संद्विच्छेद करके दिखाईए कुल मिला करके प्रश्ण इस बात का है कि आप निश्चल का संद्व बिक्षेद कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे तो निश्चल का संदी बिक्षेद आपको करके दिखाना है तो निश्चल का संदी बिक्षेद करके दिखाईए सभी भाई बैन यहाँ पर शुद्ध विक्षेदन करना है चार बिकल्प है निधंचल, निस्दंजल निश्दंचल, निधंचल चार बिकल्प है सभी भाई बैन उत्तर दीजे प्रश्ण है आपका निश्चल सब्द में संदि विक्षेद बताना है बताईए मैं आप सभी का श्क्रीन पर उत्तर देख रहा हूँ उमीद है आप सभी मेरे भाई बैन लगातार उत्तर देंगे तो जल्दी से उत्तर दीजे और मैं श्क्रीन पर देख रहा हूँ बिटा जल्दी से उत्तर दीजे सभी भाई बैन एक मिनट से जादा एक प्रश्ण को बिल्कुल समय नहीं देना है क्योंकि इतना समय है ही नहीं जल्दी से उत्तर देना है बिल्कुल वक्त नहीं जाया करना बिटा चलो अब देखलो निश्चल में क्या है बिटा बिकल्प ए बिल्कुल सही है बिकल्प ए क्या कह रहा है बिकल्प ए कहता है निश्चल में निजधन्द चल अर्थात कौन सी संदी बच्चे बिसर्ग संदी कौन सी संदी बालक बिसर्ग संदी है यानि कि निश्चल में कौन सी संदी बिसर्ग संदी है ठीक है बच्चा, तो निश्चल में पहला भी कब सही हो गया, आईए अपने अगले प्रश्ण की ओर चलते हैं, हमारा अगला प्रश्ण आपके स्क्रीन पर, परोपकार शब्द में कौन सी संदी है, जल्दी स उत्तर दीजे, परोपकार शब्द में कौन सी संदी है बिटा, याण संदी, और परोपकार का आपको बिक्षेद भी बताना है, इसका आपको संदी बिक्षेद भी बताना है, तो इसका संदी बिक्षेद भी बताईए, और यहाँ भी बताईए कि कौन सी संदी है, बिल्कुल बहुत ही कम समय में हम आपको प्रश्ण करवाएंगे, बिल् सर्गे संदी गुण संदी ब्रिद्दी संदी या न संदी जल्दी बताएं तो अब आपने उत्तर देना है परोपकार में कौन सी संदी है तो परोपकार में ब्रिद्धी संदी है कौन सी संदी है ब्रिद्धी संदी है अब आपका एक होमवर्क है उसको नोट कर लीजे होमवर्क क्या है ब्रिद्धी संदी के नियम आपको हमें comment box में comment करने हैं बृद्धी संदी के नियम आपको comment box में comment करके बताना है, ताकि हम जान पाएं कि आपको इतने दिनों से हम पढ़ा रहे हैं, आपको उसका कुछ लाब हुआ कि नहीं हुआ, इसलिए आप हमें comment box में comment करके जरूर बताइएगा, कि बृद्धी संदी कब होती है, आईए हम अपने प्रशन नंबर 3 पर चलते हैं, मुखदर्शन में कौन सा समास है, बताएज़ जल्दी से, मुखदर्शन, इसमें कौन सा समास है, बहुबरिही, दवन्द, तत्पुरूस, दिगू, लगबग 6-7 बार इस प्रशन को repeat किया गया है, और मैंने खुद इस प्रश्णों को कई बार करवा भी दिया है तो उमीद करते हैं कि आप इसका उत्तर बहुत अच्छे से दे पाएंगे जल्दी जल्दी उत्तर दें बिना समय जाया किये हुए जल्दी से बिटा उत्तर दीजे बहुत कम समय में हम प्रश्णों को करवा रहे हैं बिल्कुल समय नहीं लगा रहे हैं हम चाहते हैं कि 25-30 मिनट में आपका पूरा-पूरा पेपर स्वाल्ब हो जाया करे इससे ज़्यादा समय लगाना ही नहीं है आपके घ्यान की सीमा और आपका समय हम दोनों को समझते हैं हम चाहते हैं कि दोनों का एकदम बराबर स्वर्वयोक किया जाए देखिए जब बात किया जाता है मैं एक-एक संधी के बारे हम बात कर लेता हूँ जब दिगु समास की बात करते हैं तो बेटा मैंने आपको ट्रिक भी बताया हुआ है जब हम बोलते हैं दूई तो इससे कैसा सांड आता है दो और यह दो क्या है बच्चा एक संख्या है और जब दो एक संख्या है तो हमने आपको बताया जिस समास का पहला पद संख्यावाची होता है, उसे हम दिगु समास के नाम से जानते हैं, तो जिस समास का पहला पद संख्यावाची हो जाए, जिस समास का पहला पद संख्यावाची हो जाए, उसे हम दिगु समास के नाम से जानते हैं, ततपुरुष समास में क्या होता है इसमें क्या हो जाता है बेटा दुतिय पद की प्रधानता पाई जाती है और क्या होता है इसमें दुतिय पद प्रधान होने के साथी साथ यहां पर और क्या होता है दुतिय पद प्रधान और क्या दोनों पदों के बीच में कारक चिन्न का लोप हो जाता है तो यहाँ पर कारकों का भी लोप पाया जाता है ठीक है हमारे यहां कारकों की संख्या आठ बताई जाती है बिटे कई बार बताया है मैंने दौन्द समास में मैंने आपको बताया क्या बच्चा बोलो दोनों पद प्रधान होते हैं क्या होते हैं बालग दोनों पद प्रधान होते हैं दौन्द समास में दोनों पदों की प्रधानता पाई जाती है दोनों पद प्रधान होते हैं ध्यान से सुनिएगा द्वंद समास की पहचान इनके बीच में योजक चिन लगा होता है इसी को योजक चिन के नाम से जानते हैं इसी को योजक चिन के नाम से जानते हैं इनके बीच में योजक चिन लगा होता है और क्या जानकारी, इसके बारे मैं आपको दे सकता हूँ, द्वन्द समास में पहला पद इस्त्री पद होता है, ध्यान से समझना मिठा, द्वन्द समास का पहला पद क्या हो जाएगा, इस्त्री पद हो जाएगा, तो यानि पहला पद यदि इस्त्री पद हो, बीच में प्रधान दोनों पदों को छोड़कर तीसरा पद यदि प्रधान हो जाए तो आप क्या कहेंगे वहां बहुब्रही समास है इसलिए हमारे चारों के बिकल्पों के बारे मैंने आपको बता दिया अब मुखधर्शन में आपका तत्पुरुष समास है बहुत सारे हमारे भाई बहन उत्तर दे रहे हैं सभी को देख करके बड़ी खुशी हो रही कि लगातार उत्तर आ रहे हैं आईए प्रशन संख्या चार के और बलते हैं इस पर समय जाया करना आवश्यक था क्योंकि जब आप इसकी जानकारी नहीं रखेंगे तो आगे के प्रशन गरत कर देंगे औ आदी मतलब होता है प्रारंब में कई बार मैंने बताया है आदी का अर्थ होता है प्रारंब ठीक है आदी में जुड़ करके पहले अर्थ को परिवर्तित कर लेते हैं उन्हें क्या कहते हैं पहले अर्थ को परिवर्तित कर लेते हैं उन्हें क्या कहते हैं अब्याय प्रत्य सर्वनाम या उपसर्ग बताएं जल्दी से बताईए मैं आपको भी इन चारों के बारे मताऊंगा कि ये चारों क्या हैं लेकिन उसके पहले मैं चाहूंगा कि आप हमें उत्तर दे दीजे बताईए बेटा जल्दी से देखिए अब ये क्या होता है जिस पर लिंग वचन कारक और काल का कोई प्रभाव न पड़े तो उसको क्या कहे देना बेटा उसको कहे देना अब्याय है प्रत्याय किसी भी शब्द के पीछे लग करके उसके अर्थों में परिवर्तन कर देता है किसी भी शब्द के पीछे लग कर उनके अर्थों में परिवर्तन कर देता है उसे हम क्या करते हैं बिटा कहते हैं प्रत्याय पीछे लग कर उनके अर्थों में परिवर्तन कर देता है बालक क्या बुलो अगर कोई शब्द कोई शब्दांस किसी शब्द के पीछे लगकर उनके अर्थों में परिवर्तन करे तो हम उसे कहते हैं प्रत्य इसका एक तरीका मैंने आपको बताया था जैसे प्रत्य का पहला शब्द है पा और आप कह दीजे पा से बन गया पीछे तो ट्रि करता नहीं है सरवनाम के लिए मैंने आपको दो चीजें बताया है आपसे दो ही सवाल सरवाधिक आपकी परिक्षन BSTC में और P-Tate में पूछा जाता है कि बहिए सरवनामों की संख्या कितनी है आप बता दीजे 11 और सरवनामों के भेद कितने तो बिटा बता दो 6 ठीक है हम आपने इन सब की चर्चा किया हुए अपने वीडियो में जो चात लगातार देख रहे हैं उनको तो ये बात बहुत अच्छे से पता होगी और बेटा एक बार वीडियो को शेयर कर दीजे लगातार जूम के शेयर कर दीजे ताकि हम अपनी मेहनत को सार्थक बना पाएं आपके विद्या क्या है ना बाटने की चीज़ है जब आप इसको जितना बाटेंगे आपको उतना ही अरजन होगा इसका ठीक है चलिए अब देखिए उपसरग की बात हो रही है तो ये क्या लगता है किसी भी शब्द के आगे लग करके उनके अर्थों में परिवर्तन कर देता है बच्चा ठीक है अब देखो विटा एक बाद ध्यान समझो क्या पूछ रहें जो शब्दानस कि शब्द के आदि मतलब क्या प्रारंब में लगते हैं तो प्रारंब में लगेगा तो क्या कहलाएगा प्रारंब में लगेगा तो उपसर कहलाएगा बहुत अच्छे लगा तार उत्तर आ रहे हैं और अगर पीछे लगेगा अंत में लगेगा कहां पत्त्त्य कहलाएगा समझ में आ गया मेरी बात इस प्रश्ण का उत्तर क्या होगा जो शब्दान से शब्द के आदि में आदि मतलब क्या प्रारंब में अंत मतलब अंत में ठीक है समझ में आ गया चलो विटा अगला प्रशन आपके स्क्रीन पर आपका इंतिजार कर रहा है आईए हमारा अगला प्रशन बहुत ही महत्तोपूर्ण प्रशन है बालग मैं इसके प्रश्ण है दो स्वरों अथ्वा दो ब्यंजनों के मेल को क्या कहते हैं जब दो स्वर या दो ब्यंजन एक साथ मिल जाएं तो क्या कहोगे बेटा समास कहोगे संधी कहोगे प्रत्य कहोगे या क्रिया विशेशन कहोगे बताओ यह थोड़ा सा गलत हो गया है इसको लिख ली चलो बिटा अब बताओ जब दो स्वरों अथ्वा दो बेंजनों को जोड़ दिया जाए तो क्या कहा जाएगा यानि जहां पर भी दो स्वरों का मेल हो अथ्वा दो बेंजनों का मेल हो वहां क्या होता है बालक बताएं जल्दी से चार विकल्प है, समास है, संदी है, प्रत्य है, क्रियाविशेशन है, जल्दी अल्दी वीडियो को एक बार शेर कर दीजे सब लोग, संख्या 300 पहुचाना है, संख्या 300 मैं आप से रोज कहरा हूं, संख्या 300 पार नहीं हो पार ही है, 286 अब बेतर पहुच के रुख जाते है आप लोग, आज संख्या 300 पार होना ही चाहिए, सभी भाई बहन एक बार वीडियो को शेर कर दीजे, और आप तो रक्षा बंदन आ चुका है, तो मैं चाहूंगा, कि आप लोग बीडियो को इतना शेर करिए, कि हमारे भाई बहन होने का आपको फर्ज अदा करना है, ठीक ह कहते हैं, समास का विग्रह किया जाता है, विक्षेद नहीं, संधी का हम क्या करते हैं, संधी का हम विक्षेद करते हैं, इसका विग्रह नहीं करते हैं, यहां से दो प्रकार के प्रशनाग की परिक्षा में सरवाधिक पूछे गया हैं, बिटा, पूछा गया है, समास का वि प्रता ही दिया पासे प्रत्य पासे पीछे किसी भी शब्द के पीछे लगकर उनके तुम परिवर्तन कर दे प्रत्य कहलाता है और दो स्वरों और दो बेंजनों का मेल जला समझेगा हम इसका उत्तर संधी को मानते हैं यह आपका आयोग ने इसको संधी कहा बिल्कुल सही भी भी कहा बहुत सारे चहत्रों का उत्तर आया भी लेकिन बहुत सारे चहत्रों को हवा नहीं लगी कि उत्तर कैसे होगा और तुक्का मारने में लगे हुए थे संधी की जब बात करते हैं तो संधी के हम तीन भेद मानते हैं पहला क्या बेटा बोलो स्वर संधी दूसरा क्या बेटा बोलो ब्यंजन संधी तीसरा बालक क्या होगा बिसर्ग संधी होता है तो जब स्वरसंदी की बात आती है तो स्वर, धन, स्वर मिल करके स्वरसंदी का निर्माल करते है बेटे ठीक है? बेंजन की जब बात आती है न तो बेंजन, धन, स्वर और बेंजन कुछ भी मिल जाती है और बिसर्ग में बिसर्ग धन-स्वर या ब्यंजन कुछ भी मिल जाए तो वहाँ पर क्या हो जाता है बिटा वहाँ हो जाता है संदी बिसर्ग तो अब मैं आपको सिद्ध कर पाया हुँ न मैंने सिद्ध करके भी दिखाया बहुत से लोग YouTube की दुनिया में प्रैक्टिस करवाते हैं क्या कोई सिद्ध करके दिखा सकता है क्या चीज कैसे उत्तर हो रहा है मैंने आपको इस प्रूप करके दिखाया कि संदी उत्तर कैसे है अब क्या आपके जहन से इस प्रशन को कभी आप गलत करेंगे नीद में भी गलती नहीं होगी बेटा वीडियो को खूब शेयर करिए जबर जस और अगर अच्छा लग रहा है मज़ा आ रही है तो लाइक करते चलिए वीडियो को चलिए बेटा आप देखिए अगला प्रशन नाक रगणना का क्या अर्थ होता है बताईए नाक रगणना का क्या अर्थ होता है बताईए नाक रगणना का क्या अर्थ है चार विकल्प है नाक में चोट लगना इज़त देना दीनता पूरवक प्रार्थना करना चापलूसी करना चार भी कल्प है फटा फटर दीजे फटा फटर दीजे जल्दी से विडियो को खतम करना है क्योंकि भाई हमें ज्यादा समय नहीं लगाना और आपकी practice में भी चार चांद लगाने हैं और आपका चैन भी करवाना है और आपके हाथों से मिठाईयां भी खानी है ठीक है तो जल्दी जल्दी उत्तर दीजे भीटा नाकरगढळणा का کیा अर्थ है कि दीन्ता-पूर्वक्स प्राधना करना क्या उत्तर हो जाएगा दीन्ता-पूर्वक्स प्राधना करना इस मुहावरे का अर्थ है नाक रगड़ना यानि दीनता पूर्वक प्रार्थना करना अगला प्रशन उन्मूलन का विलोम भाई बहुत बार इस प्रशन को परिक्षा में पूछा गया है उन्मूलन का विलोम बताईए उन्मूलन का विलोम क्या होगा उन्मूलन का विल प्रभात की बेला में बहुत ही मात्तोंड विलोम शब्द है उन मूलन का क्या होगा बताएं जल्दी से उन मूलन का विलोम क्या होगा फड़ा बड़त तर दीजे सब लोग और वीडियो को शेयर करते रहें ताकि जादा से जादा छातरों तक हम पहुँच पाएं और हमारी प्रभात की बेला में की गई मेहनत सार्थक हो आपके सामने हम प्रभात बेला में आते हैं बिटा लेकिन हम इसके लिए पूरी रात्री मेहनत करते हैं हमारी टाइपिस्ट, हमारी टीम इसके लिए लगातार मेहनत करती है तो आप एक बार हमारी टीम को भी इसके लिए दन्यवाद कर सकते हैं हमें भी दन्यवाद कर सकते हैं नेसुल्ख हम आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं और आप भी हमारे साथ मेहनत करते चलिए तो क्या बात है तब तो चार चांद लग जाएं हम के बाल आपका सेलेक्शन चाहते हैं हम चाहते हैं कि हमारे भाई बहन चैनित हो करके राजस्थान के सरकारी विद्यालों में अध्यापक के तोर पर अपनी ख्यात विक्सित करें और जब कोई आप से पूछे कि कहां से पढ़ा तो बताईएगा जी कि राजस्थान के चैनल से इन इन अध्यापकों के साथ हमने अध्यन किया था बहुत ही बहतरी इन लोगों ने पढ़ाया था क्या जबरजस्थ मेहनत किया था और हमारा चैन्स उनिश्यत करा दिया हम आपके साथ मिठाई खाने जरूर आएंगे बिटा चलिए उनमूलन का बिटा हो जाएगा रोपर बिकल्प सी एकदम मेरे भाई बहन सभी लोग ध्यान से सुने क्या हो जाएगा उनमूलन का हो जाएगा रोपर या उनमूलन का कहीं कहीं निमीलन भी होता है तो दोनों सही है उनमूलन का रोपर उनमूलन का निमीलन दोनों सही है ठीक है बडा मात्तोपोल प्रश्न है, जो छात्र हमारे KBS की भी परिक्षा देना चाहते हैं, बविश्य में DHSSB भी देना चाहते हैं, Reed College Bia Khyata की बी परिक्षा देना चाहते हैं, वहाँ पर साहित थे के भी कुछ-кुछ प्रश्न आते हैं, तो हम थोड़ा थोड़ा आथ को अभी से पिंच करना शुरू कर रहे हैं तैयार करना शुरू कर रहे हैं इस प्रशन का उत्तर दीजे महाबीर प्रशाद दुरुएदी ने आधिकाल को किसकी संग्या दिया बिटा बताएं महाबीर प्रशाद दुरुएदी ने आधिकाल को क क्या कहा था महाबीर प्रशाद दुरुवेदी ने आधिकाल को क्या कहा बताएं मैं देखना चाह रहा हूं कौन-कौन से विद्यार्थि उत्तर देते हैं जल्दी जुत्तर दीजे सभी भाई वेंदे के महाबीर प्रशाद दुरुवेदी ने आधिकाल को चारण काल कहा आधिकाल कहा बीर काल कहा या बीजवपन काल कहा वेटा क्या कहा तो महाबीर प्रशाद दुरुवेदी ने आधिकाल को बीजवपन काल की संग्या दिया वेटा क्या बोला आधिकाल को बीजवपन काल की संग्या दिया किसका बीजवपन काल का एक और प्रशन आपके सामने देखते हैं कितने चात्र उत्तर देते हैं थोड़ी सी तो तयारी में आपके चार चांद लगाएंगे और साहित्य के भी प्रश्ने कभी-कभी परिक्षा में पूछे जाते हैं दो से तीन प्रश्ने कभी-कभी साहित्य के पूछ लिये जाते हैं नियमावलियों से इतर करके आति सूधो सनेह को मारग है किसकी पंक्ति है आलम की बोधा की ठाकुर की या घनानंद की चार विकल्प है आज चाहे तो मैं ये पूरी पंक्ति भी आपको बता दूँ आति सूधो सनेह को मारग है जहां नेकु सयान हवाक नहीं तहां सोच चले तजी आपन हो जजके कपटी चे निशाक नहीं घना आनंद प्यारे सुजान सुनो यहां एक ते दूसरो आक नहीं ये घनानंद की पंक्तिया है बहुत सारे चात्र इसका उत्तर नहीं जानते हैं ले घनानंद प्रेम की पंक्तियां है प्रेम के विषय में लिखा गया है मैं आप कभी इसका आर्थ आपको समझाओंगा बहुत बिस्तित तोर पर लेकिन आज इस पर समय नहीं देंगे प्रेम का अर्थ कभी किसी और दिन समझेंगे लेकिन अति सूधो सनेह को मारग है इतना याद रखेगा परिक्षा में इतना ही पूछा ही जाता है यह किसकी पंक्ति है तो आप बता देना घनानंद की घोर श्रिंगारी कभी माने जाते हैं कैसे कभी है घोर श्रिंगार लिखने का श्रे इंग्यों पर जाता है तो घोर श्रिंगारी कभी है कालिंदी का वाची बताईए सरस्वती लच्मी गंगा यमुना सरस्वती लच्मी गंगा यमुना बिटा बताएं जल्दी से बताईए बहुत ही जबर्जस्त प्रशनाप के साफ एक छह उत्तर दीजे क्या बात है जल्दी सुत्तर दीजे कालिंदी का परियावाची क्या हो जाएगा तो कालिंदी का परियावाची हो जाएगा बेटा यमुना कालिंदी का परियावाची क्या हो जाएगा यमुना हो जाएगा कालिंदी का परियावाची क्या कालिंदी का परियावाची हो जाएगा यमुना अगला प्रश्ण देखिए आपके स्क्रीन पर है प्रश्ण क्या कह रहा है आधुनिक हिंदी साहित्य की पहली आत्मकथा के लेखक कौन है? जल्द जल्दी उत्तर दीजे आधुनिक हिंदी साहित्य के पहली आत्मकथा के लेखक बहुत इंपॉर्टन प्रस्न है आधुनिक हिंदी साहित्य के पहली आत्मकथा की बात की जा रही है पहली आत्मकथा के कौन माने जाते हैं आधुनिक हिंदी साहित्य के पहली आत्मकथा के लेखक बापु स्याम सुन्दर दास देवेंद्र सत्यार्थी हरी संकर बच्चन या जैसंकर प्रशाद चार विकल्प हैं जल्दी से उत्तर दीजे बहुत ही धुआधार प्रश्ण है बेटा क्या बात है हर इवन्श राए बच्चन इसके उत्तर सी है हर इवन्श राए बच्चन हो जाएगा कॉपी में नोट करते चलिए जिन साहित्य के प्रश्णों को मैं करवा रहा हूँ हुआ ऐसे ही नहीं करवा रहा हूँ आपका समय नहीं चाया करने वाले हैं हम आप जानते हैं कि हम आपके साथ लगातार मेहनत करते हैं तो साहित्य का प्रश्न होने का मतलब कि परिच्छा में कहीना कहीस से पूछा गया है आपके लिए यूस्फूल है मात्तोपुर्ण है तब हमने आपके सामने रखा है σमज़ने की कोशिश करो तब यह तो रखा गया है मेरे भाई अब चलिए अगला प्रस्ना अपके स्कृरीं पर कारे के आ मुहावरे का अर्थ है सिर मारना, सिर पर सहरा बना होना, सिर मुणते ही ओले पढ़ना, सिर पर सैतान सवार होना बताओ कारे के आरंब में बिगन पढ़ना किस मुहावरे का आर्थ है बच्चे बताएं जल्दी जल्दी उत्तर दीजे मैं आप सभी के कमेंट्स देख रहा हूँ बेटा बहुत जल्दी से उत्तर दीजे चलिए हमने पूछा कार्य आरंब होते ही बिग्न पढ़ना यानि सिर मुड़ाते ही ओले पढ़ना इस प्रशन को मैंने करवाया भी था यह most most important प्रशन है और लगातार परिच्छा में रिपीट किया गया है अगला प्रशन प्रशन को कवि का कवि कहा जाता है बताईए आज के पूरे पेपर में आपने कितने अंक अरजित किए बहुत महत्त पूर्ण है तो कवियों का कवि कहते हैं समसेर बहादुर सिंग को समसेर बहादुर सिंग को हम कवियों का कवि कहते हैं बहुत तेज तेज उत्तर दीजे समय नहीं लगा न बटा चलिए अगला प्रशन दसरत सुत्तिह लोक बखाना राम नाम का मरम है आना मेरे भाई ये कवीर की रचना है कवीर की रचना देखते ही समझ में आ जाती है इनकी तीन महत्वपूर्ण रचनाएं है साखी, सावध, रमैनी चलिए, अगला प्रशन आपके स्क्रीन पर और ये आज का अंतिम प्रश्न प्रश्न संख्या पंदरा हिंदी का पहला पत्र कौन सा है हिंदी का पहला पत्र कौन सा है जल्दी सुत्तर दीजे हिंदी का पहला पत्र कौन सा है बताएं पहला पत्र कौन सा है हिंदी का पहला पत्र कौन सा है उद्दंड मारतंड इतिहास तिमिरनाशक बनारस अकबार या हरिश्चन्र मैगजीन देखिए जब आप से पूछे कि हिंदी का ही प्रथम पत्र कौन सा है तो आप बताईएगा उत्तंड उत्तंड मार्तंड उत्तंड मार्तंड जो है ये हिंदी का पहला पत्र माना जाता है जब आप से कभी ऐसा पूछ लिया जाए उत्तर प्रदेश का पहला अगबार कौन सा था तो आप बता दीजेगा बनारास अगबार ठीक है और बाकी अभी तो इसमें ऐसा कुछ नहीं है जो आपके राजस्थान से जुड़ा हुआ हो नहीं तुम्हें जरूर बताता आज की क्लास को बेटाम यहीं पर समाप्त करते हैं उमीद है आपको आज का सेशन बहुत अच्छा लगा होगा मज़ा आया होगा समझ में आया होगा आज यहीं पर खत्म करते हैं हमारी कलकी कक्छा और आप सभी को रक्षा बंदन की अग्रिम सुपकामना है मेरे सभी बाई कास अएशा होता कि मैं आपके साथ राकी बंदवा पाता लेकिन फिरहाल के लिए तो अभी आईसा ही काम चलाना पड़ेगा लेकिन बहुत जल्द जिस दिन आपका सेलेक्शन होगा हम आपके सामने होंगे आपके बीच में होंगे और आपको हर तरह की सुपकामनाइप दे नमस्कार दोस्तों, खुछ रहें, मस्त रहें, पढ़ते रहें